नमस्कार। शादी के बाद लडको को छोड़ देनी चाहिए ये आदतें। शादी से पहले आप लड़के होते हो, यंग जनरेशन होते हो, लेकिन आपकी शादी से पहले आपकी तरह तरह की आदतें होगी, लेकिन शादी के बाद में यह आदतें छोड़ देना। अगर आप एक से दो हो गए, आपकी शादी हो गई, फिर भी आपने अपने वो लडकों वाली आदतें रखी ना, तो आपका दाम्पत्य जीवन, आपकी मैरिड लाइफ स्पॉइल हो सकती है, खराब हो सकती है। जो आदतें आप एक लड़के टाइप में करते हो ना शादी से पहले, वह शादी के बाद कभी मत करना, क्योंकि उस वक्त आप एक से दो हो चुके होते हो। इसलिए वो आदतें आपको जाननी बहुत ज़रूरी है कि शादी के बाद में कौन सी आदतें आपको लेफ्ट करनी है, आपको छोड़नी है, वरना आप दोनों के बीच में मनमुटाव हो सकता है, आप दोनों के बीच में बार बार लड़ाई हो सकती है। नंबर वन, घर से ज़्यादा बाहर समय बिताना। आपकी शादी नहीं थी, आपकी शादी नहीं हुई थी, उससे पहले आप लड़के थे, आप घर से ज़्यादा समय बाहर बिताते थे तो कोई ज़्यादा इतना कहता नहीं था, माँ बाप भी इतना नहीं कहते थे कि वह लड़का था यार, ठीक है बाहर घूम रहा था, कोई बात नहीं। लेकिन आप अगर शादी के बाद में भी ज़्यादा समय अपना स्पेंड करोगे ना घर के बाहर, तो ध्यान रखना आप दोनों के बीच में, pati patni के बीच में दूरियां बढ़ सकती है। शादी के बाद में आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय बाहर ना बिताएं, अपनी पत्नी के साथ में बिताएं, अपने घर पर बिताएं। क्यों? क्योंकि अब आपकी शादी हो चुकी है, कोई घर पर आपका इंतज़ार कर रहा होता है। इसीलिए हमेशा थोड़ा सा टाइम अपनी पत्नी को ज़रूर देना। पहले शादी से पहले तो आप कितना भी समय बाहर बिताते थे, कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन शादी के बाद ऐसा ना करें, आपके लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। हर फैसले अकेला ना लें। शादी से पहले आप अपने जीवन से जुड़े हर फैसले अकेले लेते थे, लेकिन अब आप कोई सा भी फैसला ले ना, उससे पहले अपने पत्नी से जरूर पूछना, दोनों मिलजुल कर फैसला लेना, क्योंकि तभी आप जीवन में आगे बढ़ पाओगे। आप कोई फैसला अकेला ले लोगे ना तो आपकी पत्नी कहेगी मेरे से पूछा क्या, आपने वो कार्य किया, मेरे से पूछा क्या। पत्नी आपके सुख दुख में साथ खड़ी नहीं रहेगी। आप कोई भी फैसला लो, पत्नी हर कंडीशन में आपके साथ खड़ी रहेगी, सुख और दुख में, क्योंकि पत्नी को पता होगा कि आप कौन सा डिसीजन ले रहे हो, आप कौन सा कार्य कर रहे हो। तो शादी से पहले आप कोई से भी डिसीजन लिए हो, आपने कोई से भी कार्य किए हो, शादी के बाद में कोई सा भी डिसीजन लेना हो, कोई सा भी फैसला लेना हो तो अकेले मत लेना, हमेशा अपनी पत्नी, अपनी वाइफ से विचार विमर्श करके ही लेना। लड़कियों से करीबी, बहुत से लड़के क्या होते हैं कि शादी से पहले लड़कियों से बहुत ही फ्लर्ट करते हैं, उनसे करीबी रिश्ते रखते हैं, लेकिन शादी होने के बाद में ऐसा मत करना। अगर आपकी मैरिज होने के बाद में भी आप ये सब चीज़ें करते हो तो आपको पता ही है, एक पत्नी, एक वाइफ सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन एक अपने पति का दूसरी लड़की के साथ में चक्कर कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती है। हाँ, शादी से पहले आपके कितने ही रिलेशन रहे होंगे, पत्नी को इतराज़ नहीं होता है, लेकिन जब शादी के बाद में भी अगर आप वो रिलेशन रखते हो, आप उन लड़कियों से करीबी रखते हो, तो यह आपकी मैरिज लाइफ स्पॉइल हो सकती है। आपको बहुत बड़ी मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए शादी से पहले लड़कियों से करीबी हो तो कोई बात नहीं, शादी के बाद मत रखना। हर बात को माँ को शेयर करना। लड़कों की आदत क्या होती है, पहले शादी से पहले ठीक है आप हर बात माँ से शेयर करते थे, कोई बात नहीं। अब भी कोई जीवन में जब शादी होने के बाद में जीवन कोई बड़े फैसले हो या कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट फैसले हो तो आप माँ को शेयर करिए, लेकिन pati patni की हर बात लडको को माँ को शेयर नहीं करनी चाहिए। अगर आप अपने pati patni के बीच की हर बात माँ को शेयर करोगे ना, तो आप pati patni के बीच में झगड़े बढ़ जाएंगे, आप दोनों के रिश्ते खराब हो जाएंगे। pati patni के बीच में कुछ एक भावात्मक रिश्ता होता है, कुछ ऐसी सीक्रेट बातें होती है जो किसी को नहीं बताई जाती है। इसलिए लडको को ये बात अवश्य ध्यान रखनी चाहिए कि pati patni के बीच में होने वाली हर बात को माँ से शेयर ना करें, वरना आपके लिए मुसीबतें खड़ी हो सकती है। लडको के रहने को रहने की तरीके से जुड़ी पुरानी आदतें। जब आप लड़के थे, जब आपकी शादी नहीं हुई थी, तब आप घर पर कैसे रहते थे, अस्त व्यस्त रहते थे, घर कैसे ही रहता था, आपका कमरा कैसे ही रहता था और आप मस्त मौला थे। लेकिन शादी के बाद ऐसा मत करें। शादी के बाद अपनी जो पुरानी आदत है, आदतें थी लडको वाली, वो बदल देना। आप कैसे रहते थे, कहाँ घूमते थे, आपका कमरा कैसा रहता था, ऐसा कभी मत करें। हर पत्नी को ये पसंद नहीं आता है। हर पत्नी को अपना कमरा व्यवस्थित होना चाहिए और हर पत्नी चाहती है कि मेरा होने वाले पति की आदतें कुछ अच्छी हों। ठीक है, आप उस समय लड़के थे, आपकी कुछ आदतें हो सकती है, लेकिन शादी के बाद में यह आदतें आपको सुधारनी होगी। अगर शादी के बाद भी ये बातें रखी ना आपके अंदर, तो आप pati patni का रिश्ता खराब हो सकता है, आपके pati patni के बीच में झगड़े बढ़ सकते हैं। इसीलिए अगर आप लड़के हो ना तो ये पुरानी आदतें सुधार देना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा।